नया सीएम बन रहे हैं ना
सर, सीएम बनते ही पहला काम क्या करेंगे?
हाँ, राजस्थान के सीएम बनते हैं।
क्या बाबा बालकनाथ होंगे राजस्थान के नए मुख्यमंत्री? क्या राजस्थान को मिलेगा एक और योगी? जी हां, राजस्थान में कांग्रेस की विदाई और बीजेपी की जीत के बाद अब हर किसी की निगाहें इस पर टिकी है कि राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। और इन्हीं चर्चाओं के बीच बाबा बालकनाथ के नाम की चर्चाएं जोरों पर है। और तो और अब तो उन्हें बधाइयां भी मिलना शुरू हो चुकी है। एक बार फिर से ये वीडियो देख लीजिए।
नया सीएम बन रहे हैं ना
सर, सीएम बनते ही पहला काम क्या करेंगे?
हाँ, राजस्थान के सीएम बनते हैं।
तो देखा आपने वीडियो में लोकसभा में विपक्ष के नेता अधीर रंजन ने संसद परिसर में बाबा बालकनाथ को कहा कि राजस्थान के नए सीएम बन रहे हैं ना,
नया सीएम बन रहे हैं ना, नया सीएम बन रहे हैं ना।
जिसके बाद कई लोग बाबा बालकनाथ को अगले मुख्यमंत्री के तौर पर देख रहे हैं। इसे लेकर दिल्ली में भी हलचलें तेज हो चुकी है। तो वहीं आचार्य प्रमोद कृष्णम ने भी एक ट्वीट कर डाला है, जिससे राजस्थान की गलियारों में हलचलें और तेज हो चुकी है। क्या राजस्थान को एक और साधु मिलेगा? पूरा ट्वीट आप ये देख लीजिए। तो वहीं दिल्ली दरबार में बाबा बालकनाथ बीजेपी मुख्यालय पहुंचे हैं और सुबह स्पीकर ओम बिरला से मुलाकात भी की है। तो वहीं राजस्थान विधानसभा चुनाव में बीजेपी की जीत के बाद राज्यवर्धन सिंह राठौड़, बाबा बालकनाथ और गजेंद्र सिंह शेखावत ने भी लोकसभा स्पीकर ओम बिरला से मुलाकात की है। बस इंतजार है तो इस बात का, आखिरकार अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। आपको क्या कुछ लगता है कि राजस्थान का अगला मुख्यमंत्री बाबा बालकनाथ होंगे या फिर कोई और? हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर अपनी राय दीजिएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, rajasthan tak.